कि गेर इरादातन हत्या जो थी अकस्मात जिसको कहते हैं इसमें हमने दो हिस्से कि अकस्मात तो किसी भी व्यक्ति से किसी भी स्थिती में हो सकता है तारी चलाता रहे एक व्यक्ति और रास्ते में कोई भी बेध्यान हुआ या कोई रहस करकर आ गया रहा अकस्मात हो गया अक 10 रन केस मरता हुआ छोड़ कर कोई भाग जाता है तो इसके लिए हमने 10 साल की सजा का प्रावदान होना चाहिए और ये नरेंद्र मोधी सरकार का उचित ही नेनए है कि आतंकवाद के लिए ये कानून में हमने जगे दिये है इसके बाद भारत सरकार, किसी राजे सरकार, विदेश की सरकार, अंतर सरकारी संगठन के सुरक्षा को बाधित करने वाले कुट्यों भी आतंकवादी माने जाएंगे मैं नहीं मानता, इसमें कहीं पर भी कोई गुंजाईस बची है कि इसका दुरूपयोग हूँ, और मैं सदन को आस्वस्त करना जाएंगे, कानून तो लिखी हुई चीज है, इसका अमल करते वक्त, अगर कोई इसका दुरूपयोग करता है, यहां तक अमारी सरकार का सवाल ह हम उसको रोकेंगे भी और उसको नश्यत भी करेंगे, सजा भी देंगे, और सबसे उपर कौट है, अगर किसके ग्रिवन्सी से तो यह आतंकवाद को रोकने का प्रोविजन भी कौट के उपर तो नहीं है, धारा लगते ही कौट इसकी मिमान सा करेगी, अगर इसके डर से आ मर्थन चाहिए, सिर्वात चाहिए और जिरो टॉलरंस का इस संदेश इस सगन से जाना चाहिए, मनेवर संगटित अपराद के भी पहली बार वाक्ष्या की गई है, कई राज्य और राज्यतर घैंगे संगटित अपराद करती है, इसके लिए कोई विशोस कानून नहीं था इसके अंदर हमने साइबर अपराद को, आर्थिक अपराद को, भूमी अथ्यानक को, हक्यारों की, व्यापार को, डकेती को और मानव लोगों की तसकरी करने व्यक्तियों की मानव तसकरी में यह सभी को इसके अंदर रखा है, आर्थिक अपराद की भी हमने व्यक्या की है, करंसी नौट, बेंक नौट, सरकारी स्टेम का कुटकरन, हवाला वहवार और बड़े पहमाने पर वित्तिय कपट और आर्थिक विवस्था को तोड़ने के सभी प्रयास इसको भी आर्थिक अफराद की व्याक्यतिके तरह पहली बार लाने का काम नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं और इससे मुझे लगता है कि नायपालिका का काम काफी सरल हो जाएगा मानेवर एक मैं इस पश्टी करन करना चाहता हूँ कि गेर इरादातन हत्या जो थी अकस्मात जिसको कहते हैं इसमें हमने दो हिस्से कि अकस्मात तो किसी भी व्यक्ति से किसी भी स्थिति में हो सकता है एक गाड़ी चलाता रहा है एक व्यक्ति और रास्ते में कोई भी बेध्यान हुआ या कोई रश करकर आ गया अकस्मात हो दया अकस्मात करने के बाद वो व्यक्ति स्वयम उसको पोलिस टेशन या तो हस्पिटल ले जाता है तो इसके लिए कम सजाका प्रावदान किया है औ अगर हीट एंड रन केस मरता हुआ छोड़कर कोई भाग जाता है तो इसके लिए हमने दस साल की सजाका प्रावदान किया है और मैं मानता हूं कि इससे हीट एंड रन के केस में काफी कमी आएगी पर ये करते करते जो डाक्टरों की नेगलिजन्सी से अगर किसी की मृत्ति आती है तो वो भी गहर इरादातन हत्या में आ जाती है इसकी भी सजा बढ़ दो तो हमने इसको एक मैं आज ऑफिसल एमेंडमेंट लेकर आऊंगा डाक्टरों को इससे मुक्त कर दिया है इंडियन मेडिकल अर्सोसेशन मेरे सामने वजुवात करी थी हमने इसको मुक्त करन सदाय या किसी संक्या के अधार पर एक टोला एकत्री ठोकर किसी को मार देता है तो उसमें मैक्सिमम फासि तक की सजा की है स्नैचिंग के लिए कोई कानून नहीं था चैन्सनेचिंग होते थे मोबाइल होते थे और अलग-अलग धराओं में अंत्में कानून में कानून के गैप का फाइदा उठा कर वो छूट जाते हैं, थे स्नैचिंग के लिए भी हमने कानून लाया है, और मानेवर गंबीर चोट का जो कानून था, इसमें भी हमने दो डिविजन करे हैं, किसी ने किसी के सरपल लाठी मार दी, इंजड हुआ, तो उसको सजा तो होनी चाहिए, प कठोर डंड देने का प्रावधान किया है, इसको सेपरेट किया है, मानेवर गंबीर चोट का जो खंड 117 है, उसमें 10 साल की उम्रकैत का हमने प्रावधान किया,